हेलो फिर्ट आफस्वी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्वीटूप चैनल खुशा अजनगी में तो आज की स्वीडियो में हम बात करने वाले हैं अश्या मंदिन के बारे में और इस वीडियो में खास में आपको बताऊंगी कि रक्षा मंदिन में राकी बानते वक्त आपको कूल कर भी कौन सी गलतियां नहीं करनी है और अगर आप ये गलतियां करते हैं तो इसे आपको उपर भारी सिर्फ पढ़ सकता है तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए है और तो मैं चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मैं चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजेगा तो चलिए पना किस देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं तो रक्षा मंदिन का तेवार भाई बहन के पावन रिष्टे का प् साल ये पर 30 और 31 अगस को मनाया जाएगा और 30 अगस को सुबा 10 बच के 18 मिनिट से फूर्मती शुरू होगी जो कि 31 अगस को सुबा 7 बच कर 5 मिनिट तक रहेगी और वहीं 30 अगस को पुए दिन भद्रा का साया पढ़ने कारण प्रदोश काल में रात 9 बच कर 1 मिनिट से रा राकी बानते समय भूल कर भी आपो कौन सी कल्दिया नहीं करनी है चलिए हम उसके बारे में बात कर लेते हैं तो राश्रापंदन के पर भूल करी भद्राकाल के वक्त राकी नहीं बाननी चाहिए और कहा जाता है कि रावर की बहन सूप नखानी भद्रकाल में अपने भाई दक्षर पश्चिम दिशा की तरफ होना चाहिए और ध्यान रखके भाई का मुख दक्षर दिशा की ओर ना हो गगी अयम की दिशाम आए जाती है तीसरा रख्ष्यमंद के दिन प्लास्टिक की राकी अशुप चिन्नों वाली या फिर खंडेत राकी नहीं बाननी चाहिए और साथी साथ आपको रख्षर मनन बानते वक्ट भाई के सिर पर रुमाद जरूर रखना चाहिए और वहीं तूटे चावस तिरक ना लगाए और तिरक लगाने के लिए सिंदूर का अपयोग भी ना करें पांच बाग इस दिन तूटे फूटे या फिर खंडे दीबग से भाई की आर्दी नहीं उताने चाहिए तो अब मैं आपको एक खास पाय बताने वाली हूँ तो रख्षा सूत्र तीन धागो लाल पीला और सफेद रंग वाला हो तो शुब माना जाता है और वहीं आप चाहती हैं कि आपका भाई या श्वान जन, जीवी और किर्दिवान बना रहे तो इसके लिए रख्षा सूत्र में चंदन लगाकर शुब मूरत में भाई के लाई पर बांदें और चंदन या फिर दही का तिलग लगाने से भाई का भाई योदे होता है तो आज कर दो से तना है वीडियो पसंद आयो तो प्लीज में चैनल को लाइक, सस्क्राइब और शेयर करेगा और इसी रेटेस्ट वीडियो के लिए हमाजें को सस्क्राइब को नहीं मत भूलेगा तो मिलते हैं आज से अदने एकली वीडियो में तब तक के नवश्कार और अपना ध्यान रखें